मूवी का स्टार्ट एल्मा नामी लेडी से होता है, जो अपनी फैमिली और टाउन के कुछ और लोगों के साथ मिलके एक न्यू घर ढूंढने निकली थी, पर आधे ही रास्ते में कुछ बुरे लोगों ने उन पे हमला कर दिया, जिसकी वजह से एल्मा ने अपने हस्बैंड को खो दिया। उस मुश्किल वक्त में एल्मा अपने ट्रिपलेट्स के साथ परेशान बैठी थी कि तभी जो कैंडल वो अपने साथ लाई थी वो ग्लो करते हुए जादुई कैंडल में बदल जाती है। उस कैंडल के चमत्कार की वजह से वहीं एक घर बन जाता है, ऐसा जादुई घर जो चीजें फील कर सकता है। एल्मा उसे कैसेटा का नाम देती है। उस घर में एल्मा अपने बच्चों को बड़ा करती है, जिन्हें बाद में वो कैंडल कुछ स्पेशल पावर्स देती है और फिर ये पावर्स उनकी आगे आने वाली हर जनरेशन को मिलती हैं, जिनकी मदद से एल्मा की फैमिली अपने आसपास रहने वाले लोगों की मदद करते हैं और अपने विलेज को एक जन्नत बना देते हैं। ये स्टोरी एल्मा अपनी पोती मिराबेल को सुना रही थी, क्योंकि आज उसका गिफ्ट मिलने वाला है। जैसे ही मिराबेल अपनी पावर्स जानने के लिए गेट को हाथ लगाती है, स्क्रीन ब्लैक हो जाती है। नेक्स्ट सीन्स कुछ साल बाद के दिखाए जाते हैं, जहां मिराबेल बड़ी हो चुकी थी। वो जब घर से बाहर निकलती है तो विलेज के कुछ बच्चे उसके पीछे पड़ जाते हैं और उसे उसकी फैमिली की पावर्स का पूछने लगते हैं। मिराबेल एक एक करके अपनी सारी फैमिली की पावर्स का बच्चों को बताती है और ये भी कि कैसे उनकी पावर्स की वजह से विलेज के लोगों को कितनी आसानी रहती है, पर इस सब में वो अपनी पावर्स का जिक्र नहीं करती। जो आखिर में बच्चों को पता चलता है कि मिराबेल को तो कोई पावर्स मिली ही नहीं। एल्मा की फैमिली में ये पहली बार हुआ है कि किसी को पावर्स नहीं मिली। यही वजह है कि सब मिराबेल को कमतर समझते थे, पर फिर भी वो हर कोशिश करती थी कि किसी तरह अपनी फैमिली में एडजस्ट कर सके। आज जब उसके कजिन एंटोनियो को उसकी पावर्स का पता चलना है तो एल्मा मिराबेल को हर चीज से थोड़ा दूर रहने को कहती है ताकि कोई बदशुगनी ना हो, क्योंकि आज का दिन एल्मा की फैमिली के लिए बहुत जरूरी है। अगर आज एंटोनियो को कोई गिफ्ट ना मिला तो लोगों का एल्मा की फैमिली से विश्वास खत्म हो जाएगा, जो वो बिल्कुल नहीं चाहती थी। इतने प्रेशर की वजह से एंटोनियो बहुत डरा हुआ था, जो देख के मिराबेल उसे हौसला देती है। तभी एंटोनियो के बाहर जाने का वक्त आ जाता है। बहुत डरे होने की वजह से एंटोनियो मिराबेल को उसके साथ चलने को कहता है, जो एल्मा को अच्छा तो नहीं लगता, पर सबके सामने वो कुछ नहीं बोलती। एंटोनियो को दरवाजे की तरफ ले जाते हुए मिराबेल को अपना वक्त याद आ जाता है कि कैसे उसने दरवाजे को हाथ लगाया और दरवाजा गायब हो गया। उस दिन ने मिराबेल की जिंदगी बिल्कुल बदल के रख दी, पर एंटोनियो के साथ ऐसा नहीं हुआ और उसे जानवरों की जुबान समझने की शक्ति मिल गई। उसके कमरे में एक बड़ा सा जंगल बन गया जहां हर तरह का जानवर रह सकता है। सारी फैमिली एंटोनियो की ये खुशी मनाने लगते हैं और साथ एक पिक्चर लेते हैं, पर मिराबेल को उस पिक्चर में लेना भूल जाते हैं। इस सब की वजह से लोगों की भीड़ होने के बावजूद भी मिराबेल खुद को अकेला महसूस करने लगती है। अब उसका सब्र टूटने लगता है।
वो भी चाहती है कि उसे उसकी फैमिली की तरह कोई शक्ति मिले और लोग उसकी इज्जत करें, पर ऐसा कुछ नहीं हुआ और अब वो इस चमत्कार का इंतजार करते करते भी थक गई थी। इसी दुख को दिल में लिए वो अकेले घर में फिर रही थी कि अचानक वो देखती है कि घर की दीवारें कमजोर पड़ रही हैं और उनमें क्रैक्स आने लगे हैं। मिराबेल परेशान हो जाती है और फौरन अल्मा को इस बारे में जाके बताती है, पर अल्मा के आगे देखने पर वहाँ ऐसा कुछ नहीं होता, जिस पर सबको लगता है कि मिराबेल सदमे में आने पर कि उसे कोई शक्तियाँ नहीं मिली, ये सब तवज्जो हासिल करने के लिए कर रही है। कोई भी उसका यकीन नहीं करता, यहाँ तक कि उसकी मदर भी नहीं, जिनकी हमेशा कोशिश मिराबेल को स्पेशल फील करवाना थी। मिराबेल सोने के बजाय उन क्रैक्स के बारे में ही सोच रही होती है, इसलिए जादुई कैंडल को देखने जाती है, पर विंडो पे अल्मा को परेशान खड़े देखती है, जो अपने हस्बैंड के पिक्चर को देखते हुए सोच रही थी कि अगर घर में क्रैक्स आए हैं इसका मतलब है कि सब कुछ खतरे में है और वो लोग एक बार फिर बेघर हो सकते हैं, जो अल्मा बिल्कुल नहीं चाहती है। उसे परेशान देख के मिराबेल जज्बात में आके फैसला करती है कि वो अपने घर को बचाएगी, पर वो ऐसा कैसे करेगी ये तो वो खुद भी समझ नहीं पा रही थी। अगली सुबह इस मसले को हल करने के लिए मिराबेल घर वालों से सवाल शुरू करती है। तभी उसकी बड़ी बहन लुइसा, जो इतनी स्ट्रांग है कि पहाड़ों को भी हिला सकती है, उसे कुछ परेशान नजर आती है। मिराबेल के पूछने पर लुइसा उसे बताती है कि वो अपनी इन शक्तियों की वजह से इतनी तंग आ चुकी है। लुइसा का कहना था कि सबको लगता है वो स्ट्रांग है, इसलिए सबको झेल सकती है, पर कभी-कभी वो इस सबसे तंग आ जाती है। उसे भी सुकून चाहिए या एक नॉर्मल लाइफ चाहिए। मिराबेल उसे समझते हुए हौसला देती है। फिर लुइसा उसे बताती है कि जब मिराबेल ने घर में क्रैक्स देखे तब लुइसा को अपनी शक्तियां कम होने का एहसास हुआ, जैसे वो कमजोर पड़ रही है, पर ये सब क्यों हो रहा है वो ये नहीं जानती। इसलिए वो मिराबेल को अपने सवालों का जवाब लेने उनके अंकल ब्रूनो के रूम में जाने को कहती है, जो फ्यूचर देख सकते हैं और उन्हें लास्ट विजन घर टूटने का आया था, जिसे देखने के बाद वो कहाँ गायब हो गए कोई नहीं जानता है। मिराबेल सबकी नजरों से बचते हुए उनके रूम में जाती है तो वहाँ उसे बड़ा सा सैंड ग्लास देखने को मिलता है। उसके अंदर जाने पर वो ढेर सारी सीढ़ियों से होते हुए एक जगह पहुँचती है जहाँ उसे गुफा का दरवाजा मिलता है। मिराबेल के अंदर जाते ही वो दरवाजा बंद हो जाता है। उसे वहाँ सैंड के अंदर कुछ चमकता हुआ नजर आता है। वो उन ग्लास के टुकड़ों को निकाल के आपस में जोड़ना शुरू करती है तो उसे उसमें अपनी शक्ल नजर आती है और उसे लगता है कि इस घर का जादू उसकी वजह से कमजोर पड़ रहा है। फिर एकदम वहाँ सब टूटने लगता है, इसलिए वो फौरन सारे ग्लास के टुकड़े जमा करते हुए जैसे तैसे अपनी जान बचाती उस गुफा से निकल आती है।
ब्रूनो के कमरे से निकलने पर उसकी टक्कर अल्मा से होती है, जो उसे उसकी हालत देख के डांटने ही लगती है कि लुइसा रोते हुए आकर उन्हें बताती है कि उसकी शक्तियाँ कमजोर पड़ रही हैं। अल्मा लुइसा के लिए बहुत परेशान हो जाती है और मिरेबल को उससे दूर रहने को कहती है। अपने कमरे में जाके मिरेबल उन ग्लास के टुकड़ों को जोड़ने ही लगती है कि वहाँ उसकी आंट आ जाती हैं। मिरेबल उनसे ब्रूनो के बारे में सवाल करने की कोशिश करती है, पर वो उसे चुप करवा देती हैं क्योंकि उस घर में ब्रूनो का नाम तक लेना मना था। तभी मिरेबल के अंकल वहाँ आते हैं, जो उसे बताते हैं कि ब्रूनो जो देखता है वो हमेशा सच हो जाता है और इसके लास्ट विजन में उसने मिरेबल के बारे में बहुत बुरा देखा था, जो इस घर के शक्तियों के खत्म होने से जुड़ा हुआ था। ब्रूनो ने आज तक जिस जिसके बारे में जो भी बताया था वो सब हमेशा सच हुआ है और उनमें से आधी बातें हमेशा बुरी ही थीं। यही वजह है कि सब उससे नफरत करते हैं और कोई भी उसका नाम तक सुनना नहीं चाहता। इसलिए वो सब मिरेबल को भी यही समझाते हैं कि वो ब्रूनो और इसके विजन के बारे में सब भूल जाए। मिरेबल अपने कमरे में जाके उन ग्लास के टुकड़ों को जोड़ती है तो उसे उसमें अपनी तस्वीर मिलती है। अब इसका क्या मतलब है वो ये समझने की कोशिश कर ही रही थी कि उसके फादर उसे बुलाने वहाँ आ जाते हैं, जो ये जानने पर कि मिरेबल ब्रूनो के रूम में गई थी बहुत परेशान हो जाते हैं और उसे इस बात को राज रखने को कहते हैं क्योंकि आज रात उसकी दूसरी सिस्टर इजाबेला के इन लॉज डिनर पे आ रहे हैं और उन्हें सब कुछ परफेक्ट चाहिए। पर ये सब मिरेबल की कजिन सुन लेती है, जो डिनर टेबल पर एक एक करती सबको ये सब बताने लगती है। इस चक्कर में जैसा उन्होंने सोचा था सब वैसा नहीं जाता। मिरेबल इजाबेला के फियांसे को उसे जल्द से जल्द प्रपोज करने को कहती है, पर घर में फिर से क्रैक्स आने लगते हैं। मिरेबल की आंट की बारिश करने वाली शक्तियों की वजह से सब गीले हो जाते हैं। एंटोनियो के जानवर मिरेबल के फादर की पॉकेट से ब्रूनो के विजन के टुकड़े निकाल के उन्हें जोड़ते हुए अल्मा के सामने रख देते हैं। इन शॉर्ट सारी रात का सत्यानाश हो जाता है, जिसकी इजाबेला के इन लॉज शादी की तारीख दिए बगैर ही वहाँ से चले जाते हैं। और इस सब का जिम्मेदार कौन है? बस एक ही मिरेबल। मिरेबल चूहों को ग्लास के टुकड़ों को कहीं ले जाते देखते उनका पीछा करने लगती है, जो एक पेंटिंग के पीछे होल में चले जाते हैं। उनका पीछा करते हुए मिरेबल ब्रूनो को देखती है, जो मिरेबल से बात करने के बजाय उसे बच के भागने लगता है, पर मिरेबल उसका पीछा नहीं छोड़ती। आखिर में हार मान के ब्रूनो रुक जाता है। मिरेबल देखती है कि वो कभी भी कहीं गया ही नहीं था, वो तो ऐसे ही सबसे छुपते हुए यहीं रह के घर में आने वाले इन क्रैक्स को सही कर रहा था। ब्रूनो मिरेबल को बताता है कि उसकी शक्तियाँ उसके घर के लोगों को कोई फायदा नहीं दे रही थी, पर इसका ये हरगिज मतलब नहीं था कि वो उनसे प्यार नहीं करता, इसलिए बस यहाँ रहते हुए किसी तरह उनसे दूर रह के भी उनके करीब रहने की कोशिश कर रहा है। ब्रूनो मजीद बताता है कि उस रात जब मिरेबल को उसकी शक्तियाँ नहीं मिली तो अल्मा ने परेशान होके ब्रूनो को फ्यूचर देखने को कहा, जिसमें उसे अपनी फैमिली का जादू कमजोर और घर तबाह होते नजर आया और फिर मिराबेल नजर आई। अब इस सब का क्या मतलब था वो नहीं जानता। अगर वो किसी को कुछ बताता तो सब इसको गलत ही लेते, इसलिए मिराबेल को बचाने के लिए वो गायब हो गया। ब्रूनो मिराबेल को उम्मीद नहीं छोड़ने देता क्योंकि उसका कहना था फ्यूचर बदला भी जा सकता है। अगर उसने इससे ज्यादा कुछ देखा होता तो शायद सब ठीक हो जाता। तभी मिराबेल को आइडिया आता है और वो ब्रूनो को फिर से फ्यूचर देखने को कहती है, पर खुली जगह ना होने की वजह से ब्रूनो ऐसा कर नहीं सकता था। एकदम एंटोनियो वहाँ आके उन्हें उसका रूम इस्तेमाल करने को कहता है। उसे माउस पहले से ही सब बता चुके थे। अपनी फैमिली को बचाने के लिए ब्रूनो मान जाता है और एंटोनियो के कमरे में जाके फ्यूचर देखने लगता है। इस बार भी उसे वही विजन आता है, पर ज्यादा ध्यान देने पर वो एक बटरफ्लाई को देखता है जिसका पीछा करते वो और मिराबेल देखते हैं कि मिराबेल कैंडल की लाइट को ज्यादा कर सकती है अगर वो इजाबेल को खुश कर दे, जो करना मिराबेल के लिए बहुत मुश्किल था क्योंकि दोनों बहनें एक दूसरे को एक मिनट भी बर्दाश्त नहीं कर सकती। और अब तो इजाबेल अपना रिश्ता खत्म होने की वजह मिराबेल को समझते हुए उसे वैसे ही नफरत करती है। मिराबेल इजाबेल के कमरे में जाके उसे हग करने की कोशिश करती है, लेकिन ऐसा करना इतना आसान नहीं था। दोनों के बीच लड़ाई शुरू हो जाती है। तभी इजाबेल रिवील करती है कि वो उस लड़के से शादी करना ही नहीं चाहती थी, वो तो बस अपनी फैमिली की खातिर ये कर रही थी। उसके ये कहते हुए पहली बार उसके फूलों से भरे कमरे में एक कैक्टस निकलता है। इस तब्दीली को देख के इजाबेल बहुत खुश हो जाती है। मिराबेल को एहसास होता है कि इजाबेल जितना परफेक्ट नजर आने की कोशिश करती है वो उतनी है नहीं, और ऐसे लोगों की उम्मीदों पे पूरा उतरने की कोशिश करने के चक्कर में वो खुद को खोती जा रही है। दोनों बहनें साथ बहुत एंजॉय करती हैं, जैसे इजाबेल हमेशा से करना चाहती थी। जिसके बाद दोनों हग करती हैं और कैंडल की लाइट ज्यादा हो जाती है। फिर उनकी इस खुशी को खराब करने अल्मा वहाँ पहुँच जाती है, जो मिराबेल की सुनने के बजाय उसे डांटने लगती है। वो अब भी हर चीज का और इस घर में होने वाली हर गलत बात का जिम्मेदार मिराबेल को ठहराती हैं, क्योंकि उसके पैदा होते ही घर में क्रैक्स पड़ने लगे थे। तभी मिराबेल को एहसास होता है कि इस सब की वजह वो नहीं बल्कि एल्मा है, क्योंकि वो सब घर वालों को परफेक्ट बनाने के चक्कर में इतने प्रेशर में डाल रही हैं कि सब खुश रहना ही भूल चुके हैं। यही वजह है कि इस घर की बुनियाद हिलने लगी है। मिराबेल के ये कहते ही घर टूटने लगता है। जैसा ब्रूनो ने विजन में देखा था सब वैसा ही होने लगता है। सब घर से निकल जाते हैं, पर मिराबेल हिम्मत नहीं हारती और कैंडल तक पहुंच के उसे बचा लेती है, लेकिन इसका कोई फायदा नहीं होता क्योंकि कैंडल खत्म होके बंद हो जाती है। घर टूटते ही सबकी शक्तियां चली जाती हैं। अपनी फैमिली को ऐसे परेशान देख के मिराबेल से बर्दाश्त नहीं होता और वो उन्हें छोड़ के एक अकेली जगह पे जाके रोने लगती है। वहाँ एल्मा आके उसे चुप करवाती है और उसे सारा पास्ट बताती है कि कैसे उसने अकेले ये सब बर्दाश्त करते हुए उन्हें ये घर दिया।
पर इस सब में वो ये भूल गई कि ये शक्तियाँ उन्हें क्यों नहीं मिली थी। एल्मा मिराबेल के साथ बुरे सलूक की माफी मांगती है। वहीं मिराबेल को एहसास होता है कि एल्मा ने कैसे अकेले इतना सब बर्दाश्त करते हुए उन्हें इतनी सुकूनदेह जिंदगी दी। आज अगर वो सब एक साथ हैं तो सिर्फ एल्मा की वजह से। दोनों अपनी गलती समझते हुए एक दूसरे से माफी मांगते हुए हग करती हैं। तब ब्रूनो के विजन वाली बटरफ्लाई वहाँ आ जाती है, जिसका मतलब ये था कि मिराबेल ने अपने मसले एल्मा के साथ सही करने थे, तभी इस घर की बुनियाद वापस सही होगी। उतनी देर में मिराबेल के लिए परेशान ब्रूनो भी वहाँ पहुँच जाता है। एल्मा उसे देख के बहुत खुश हो जाती है और फिर वो तीनों अपने घर वापस सही करने जाते हैं, जहाँ मिराबेल सब घर वालों को समझाती है कि उन्हें परफेक्ट बनने की जरूरत नहीं है, जैसे वो हैं वैसे ही सबसे अच्छे हैं। एल्मा भी सबके साथ इतना सख्त होने की माफी मांगती है। ब्रूनो को वापस पाके सब बहुत खुश हो जाते हैं। फिर टाउन के लोग उनका घर वापस बनाने के लिए उनकी मदद करने वहाँ पहुँचते हैं और दिनों में ये सब मिलके घर वापस खड़ा कर लेते हैं, जिसका गेट खोलने सब मिराबेल को भेजते हैं। उसके गेट को खोलते ही वापस घर कैसेटा में बदल जाता है और मेन गेट पे उनकी फैमिली की पिक्चर बन जाती है। सब घर के अंदर जाके पार्टी करने लगते हैं और जो जैसा है उसे वैसे ही एक्सेप्ट करते हुए एक नई शुरुआत करते हैं। लास्ट सीन्स में सारी फैमिली साथ पिक्चर लेती है, जिसमें मिराबेल भी है और इसी के साथ मूवी की हैप्पी एंडिंग हो जाती है। इस मूवी की मदद से राइटर हमें लेसन देना चाहता है कि कोई भी परफेक्ट नहीं है, पर हर इंसान में कोई ऐसी काबिलियत है जो उसे बाकी सबसे अलग बना देती है। इसलिए जो जैसा है हमें उसे वैसे ही अपनाना चाहिए। मजीद ये कि राइटर इस मूवी के थ्रू फैमिली की अहमियत हमारे सामने रख रहा है। जिंदगी में आपके साथ कोई रहे ना रहे, आपके खून के रिश्ते हमेशा आपके साथ रहते हैं और अगर एक फैमिली एकता के साथ चले तो वो मुश्किल से मुश्किल सिचुएशन को भी आसानी से हल कर सकती है। Thank you for watching.